तो हम लोग दूसरा सूत्र जब पढ़ रहे थे, दूसरे सूत्र में हमने देखा योग की परिभाषा क्या है, किसे योग कहें। तो लिखा वहाँ पर योग चित्त वृत्ति निरोध। योग है चित्त की वृत्तियों को रोक देना, चित्त के कार्य को रोक देना। चित्त की पाँच वृत्तियाँ होती हैं। वृत्तियों का अर्थ क्या होता है ये आप में से कौन बताएँगे? जो भी बताना चाहते हैं एक बार हाथ खड़ा करें। जो भी अभी कुछ प्रश्न पूछे जाएँगे, जो प्रश्न देने का उत्तर देने के इच्छुक हैं वो कृपया हाथ उठाएँ। अशोक जी, कमलेश जी, ठीक है, मुकेश कुमार आर्य जी, सार्थक महाजन जी, बहुत अच्छा, मधु चौधरी जी। चलिए, तो सबसे पहला प्रश्न है, वृत्ति किसे कहते हैं? कितनी होती है ये अलग अलग प्रश्न है। कितनी होती है और कौन सी होती है ये अलग प्रश्न है। एकदम सरल शब्दों में कि वृत्ति होती क्या है, मैंने पिछली कक्षा में आपके सामने चर्चा रखी थी। अशोक जी, आप अपना माइक खोलिए और कृपया बताइए।
गुरु जी वृत्ति कित्थों आ गई है? गुरु जी चित्त की पाँच वृत्तियाँ बोली थी ना जी?
जी, कि चित्त की कितनी वृत्तियाँ होती हैं और कौन कौन सी होती हैं ये एक अलग प्रश्न है।
पर, प्रमाण?
लेकिन वृत्ति नहीं नहीं, मेरा प्रश्न अलग है अशोक जी। वृत्ति होती क्या है इसे सरल शब्द में समझाना है, सरल पंक्ति में मैंने समझाया भी था।
हाँ जी।
कितनी होती हैं, कौन कौन सी होती हैं, ये एक अलग विषय है, ये एक अलग प्रश्न है, वो आएगा अभी थोड़ी देर में। पर वृत्ति होती क्या है?
अच्छा। अच्छा गुरु जी ये नहीं पता थोड़ा सा।
अच्छा चलिए, कमलेश जी।
नमस्ते आचार्य जी। वृत्ति करने का तरीका
जी नमस्ते। आ, आपकी ध्वनि थोड़ी कट कर आ रही है।
चित्त के काम करने का तरीका वृत्ति होती है।
बिल्कुल ठीक। चित्त के कार्य करने के तरीके को वृत्ति कहते हैं।
चित्त के काम करने का तरीका।
चित्त का काम है हमें दुनिया दिखाना, दुनिया को समझाना, यानी कि हमारे मन में जो जानकारी आती है और फिर वो आत्मा तक जाती है। हम जो कुछ जान रहे हैं, कुछ भी, वो सारा चित्त के माध्यम से जान रहे हैं और बस चित्त के इसी जानकारी कराने के काम को वृत्ति कहते हैं। चलिए अब आपसे प्रश्न, अशोक जी, अब आप उत्तर दीजिए, चित्त की कौन कौन सी वृत्तियाँ होती हैं? नाम।
अच्छा हाँ जी गुरु जी ये चित्त की पाँच वृत्तियाँ होती हैं।
जी। हाँ जी।
प्रमाण
हम्म।
वि, विप्रे विकल्प निद्रा और स्मृति।
स्मृति, बहुत सुंदर। प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा, स्मृति, ये पाँच वृत्तियाँ होती हैं।
निद्रा और स्मृति।
बहुत अच्छे।
हाँ जी हाँ जी।
मुकेश जी, अब आप अपना माइक ऑन कर लीजिए। आपसे एक प्रश्न है। चित्त की वृत्तियों का निरोध, अर्थात चित्त वृत्ति रुक जाना, ये किस किस अवस्था में होता है?
ये एकाग्र अवस्था में ए, एकाग्र अवस्था में होता है ए, निरुद्ध अवस्था में होता है।
हम्म
ए, मैं ए, मैं प्रश्न कुछ पूछ सकता हूँ आपसे?
ठीक है।
ए, जी।
एकाग्र और निरोध अवस्था में आपका उत्तर ठीक है। इससे संबंधित कोई प्रश्न है?
हाँ मैं वे- वृत्ति और अवस्था चित्त की पाँच अवस्थाएँ भी तो बताइए आचार्य जी।
हम्म हम्म।
अवस्था और प्र- अ, वृत्ति दोनों में भिन्नता है या दोनों में समानता है?
हाँ दोनों में भिन्नता है, दोनों अलग हैं। अवस्था अलग है और वृत्ति अलग है। अवस्था कहते हैं चित्त की स्थिति को। चित्त की क्या स्थिति है इस समय, अर्थात चित्त संसार की जानकारी कराने में कितना समर्थ है इस समय, किस तरह से जानकारी करवा रहा है।
चित्त है मूड है।
वो पाँच तरीके हैं जानकारी करवाने के। वो पाँच तरीके प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा, स्मृति हैं। लेकिन इन पाँच तरीकों को चित्त किस तरह प्रयोग कर रहा है, मतलब उसकी हालत क्या है अभी। जैसे हम हैं तो हम लोग काम करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, जानते हैं, लेकिन कई बार बीमार हैं तो बीमारी में खाना खाते हैं, काम करते हैं, अलग तरीके से करते हैं।
हाँ, अच्छा।
आधी नींद में है तो काम करते हैं, अलग तरीके से करते हैं। या पूरी तरह से सक्रिय हैं, स्वस्थ हैं एकदम, तो अलग तरह से काम करते हैं। लेकिन सक्रिय नहीं है, नींद में भी नहीं है, बीमार भी नहीं है, लेकिन थके हुए से हैं, तो हमारे काम करने का थोड़ा सा तरीका बदल जाता है। तो ये जो थका हुआ होना, नींद में होना, बीमार होना, परेशान होना या सक्रिय अच्छा स्वस्थ होना, ये हमारी स्थितियाँ हैं। और इनमें जो हम काम करते हैं वो हमारी वृत्तियाँ हैं। ऐसे ही चित्त की स्थितियाँ हैं, चित्त की भूमि जो क्षिप्त, मूढ़, विक्षिप्त, एकाग्र और निरुद्ध, ये स्थितियाँ हैं। इन स्थितियों में हमारा चित्त काम करता है। लेकिन काम क्या करता है?
जी।
तो वो पाँच काम करता है। प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृति। तो वृत्तियाँ काम हैं और भूमियाँ चित्त की स्थिति है। किस कंडीशन में है अभी?
अवस्था।
जैसे आपकी कोई मशीन है तो मशीन क्या काम करती है?
धन्यवाद।
भाई कोई खेत जोतने की मशीन है तो वो खेत में काम करती है, कपड़े सिलने की मशीन है, कपड़े सिलती है, लेकिन वो किस कंडीशन में है? अगर अच्छी कंडीशन में है तो बढ़िया सिलेगी कपड़े, और बुरी कंडीशन में है, स्थिति बुरी है तो बुरे कपड़े सिलेगी, धागा छोड़ करके कपड़ा सिलेगी।
अच्छा अवस्था। जी।
तो बस यही चित्त की स्थिति अर्थात भूमि और वृत्ति अर्थात काम।
धन्यवाद आचार्य जी।
जी। ठीक है सार्थक महाजन जी।
नमस्ते आचार्य जी।
नमस्ते जी। सार्थक जी, यहाँ पर चित्त वृत्ति निरोध में हमने देखा कि चित्त वृत्तियों का निरोध एकाग्र और निरुद्धावस्था दोनों में होता है और दोनों को योग कहते हैं। लेकिन बाकी तीन को क्यों छोड़ दिया गया और दो को क्यों स्वीकार किया गया? और अगर चित्त की वृत्तियों का रुक जाना ही योग है तो फिर केवल निरुद्धावस्था योग होनी चाहिए थी।
जी आचार्य जी।
एकाग्र को क्यों स्वीकार कर लिया उसमें?
जी।
जी।
जी। प्रथम सूत्र के व्यास भाष्य में ये स्पष्ट किया गया है कि तीन वृत्तियों को तीन अवस्थाओं को योग के अंतर्गत क्यों नहीं लिया गया। तो क्षिप्त, मूढ़ और विक्षिप्त में विक्षेप के कारण उन्हें योग के अंतर्गत नहीं लिया जाता। और दूसरा प्रश्न ये था कि यदि योग में योग में सर्व सब वृत्तियों का निरोध होना लिखा है तो फिर तो एकाग्र और निरुद्धावस्था निरुद्धावस्था ही होनी चाहिए थी योग, नहीं होना चाहिए था।
एकाग्र भी नहीं होना चाहिए था, एकाग्र अवस्था भी योग नहीं होनी।
इसको भी व्यास भाष्य के द्वितीय सूत्र के व्यास भाष्य में स्पष्ट किया है कि सब वृत्तियों का निरोध, सर्ववृत्ति निरोध न लिखने से सूत्र में जो एकाग्रावस्था है उसको भी ग्रहण किया जाता है योग के अंतर्गत।
बहुत बिल्कुल ठीक। तो इसलिए क्योंकि यहाँ लिखा है चित्त की वृत्तियों का रुक जाना। क्षिप्त अवस्था में चित्त की वृत्तियाँ नहीं रुकती हैं, चलती रहती हैं, अपनी मर्ज़ी से चलती रहती हैं। मूढ़ अवस्था में तो हम वृत्तियों का प्रयोग ठीक से कर ही नहीं पाते हैं और विक्षिप्त अवस्था में थोड़ा सा प्रयोग करना शुरू करते हैं हम अपनी मर्ज़ी से वृत्तियों का, दुनिया को जानने का, लेकिन वहाँ पर वृत्ति रुक नहीं पाती बहुत देर तक। बस थोड़ा सा यहाँ पर जान लिया, फिर दूसरी तरफ़ जान लिया, तो हमारे वश में नहीं होती हमारी वृत्तियाँ।
विक्षिप्त अवस्था में अपनी मनमर्जी चलती है, हम कुछ नहीं कर रहे होते, हम कुछ नहीं कर रहे होते मतलब हमारा नियंत्रण नहीं होता उन पर। मूढ़ में हम उनका प्रयोग ही ठीक से नहीं कर रहे होते क्योंकि मोह जैसी, नींद जैसी स्थिति होती है। विक्षिप्त अवस्था में थोड़ा प्रयास करना शुरू करते हैं पर उनको रोक नहीं पाते वृत्तियों को अच्छे से। पहली बार जो वृत्ति रुकती है वो एकाग्र अवस्था में जाकर के वृत्ति रुकती है, इसीलिए एकाग्रता बनती है। तो वहाँ से योग शुरू हो जाता है क्योंकि वहाँ से वृत्तियाँ रुकनी शुरू होती हैं। और निरुद्ध अवस्था में तो पूरी तरह से वृत्ति रोक ली जाती है। तो ये दोनों एकाग्र और निरुद्ध अवस्था योग मानी गई हैं। बहुत अच्छे। आ, मधु चौधरी जी, आप अपना माइक एक बार ऑन कर लीजिए। चित्त की जो निर्माण हुआ है, चित्त की जो बनावट है, वो प्रकृति से हुई है और प्रकृति को कहते हैं सत्व रजस तमस। लेकिन उसी सत्व रजस तमस को तीन अलग नामों से पुकारा गया है, वो कौन-कौन से हैं?
आचार्य श्री
व्यास भाष्य में ही इसका उत्तर मिल जाएगा। चित्त का निर्माण, हमारे चित्त का निर्माण जो तीन सत्व रजस तमस से हुआ है, उन्हें कुछ अलग नामों से पुकारा गया है। जी
आचार्य श्री प्रख्यात प्रवृत्ति और स्थिति।
हाँ, वो प्रख्यात न होके प्रख्या है केवल। बाकी आपका उत्तर बिल्कुल सही है।
जी जी।
प्रख्या, प्रवृत्ति और स्थिति, ये तीन मन के गुण होते हैं, मन के स्थितियाँ, मतलब मन की बनावट रचना जिनसे हुई है।
और।
बहुत अच्छे। आगे परमेश जी, परमेश जी आप कल कक्षा में थे क्या?
जी नमस्ते आचार्य
परसों? नमस्ते जी।
परसों थे जी आचार्य।
अच्छा, परसों थे आप, परसों थे। तो आपसे एक छोटा सा प्रश्न है। हमारे चित्त में, क्योंकि हमारा जो चित्त है वो तीनों से मिलकर के बना है,
जी आचार्य।
लेकिन फिर भी चित्त को चित्त सत्व क्यों कहते हैं?
चित्त सत्व।
हमारा चित्त, हाँ, हमारा चित्त सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण तीनों से मिलकर के बना है, फिर भी चित्त को चित्त सत्व क्यों कहते हैं?
जी इसमें जी चित्त में ज़्यादा सत्व का गुण प्रख्या में ज़्यादा सत्व का गुण आ जाता है जी तो शायद इसीलिए प्रख्या सत्व कहते हैं।
हाँ, बस शायद शब्द को हटा दीजिए, बिल्कुल उत्तर बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
शायद नहीं। हमारा चित्त जो बना है उसमें सत्व गुण की मात्रा बहुत अधिक है।
जी अच्छा। बहुत जी अधिक।
सत्व गुण का कार्य है जानकारी करवाना। इसीलिए हमारा चित्त लगातार संसार की जानकारी कराता रहता है। भले ही वो हमारे वश में हो कि वश में ना हो, पर काम उसका यही है कि संसार की जानकारी कराए, इसलिए वो कभी रुकता ही नहीं है। हमेशा कुछ ना कुछ जानकारी करवाता रहता है। जी, बिल्कुल ठीक। चलिए आगे चलते हैं। जिन लोगों ने भी हाथ खड़ा किया हुआ तो उसमें पामेला जी और हैं। चलिए पामेला जी, एक प्रश्न आपसे हैं। पामेला जी आप एक बार अपना माइक ऑन कर लीजिए।
नमस्ते आचार्य श्री।
नमस्ते जी। एक छोटा सा प्रश्न ये है कि हमारा जो मन है, उस मन में ऐश्वर्य के प्रति इच्छा मतलब संपत्ति उसको कब अच्छी लगती है? संपत्ति जी पामेला जी, संपत्ति हमारे मन को कब अच्छी लगती है?
जी। संपत्ति
संपन्नता, ऐश्वर्य।
जी।
पहली ही पंक्ति।
आचार्य जी मैं बताऊँ?
नहीं नहीं, जो वही बताएँगी।
जी। जी।
दूसरी पंक्ति देखिए, लिखा है प्रख्यारूपम ही चित्त सत्वम रजस्तमोभ्याम संसृष्टम ऐश्वर्य विषय प्रियम भवति।
जब हम एक
ऐश्वर्य कब अच्छा लगता है? जब हमारे चित्त में सत्वगुण है, अधिक मात्रा में है, लेकिन थोड़ा सा रजोगुण और थोड़ा सा तमोगुण भी,
रजोगुण आ जाता है हाँ ये।
तमोगुण रजोगुण जब
थोड़ा सा रजोगुण, थोड़ा सा तमोगुण भी है। तो जब रजोगुण हमारे चित्त में आता है तो उसे ऐश्वर्य और विषय दोनों बहुत प्रिय लगते हैं।
अंदर आ जाता है तो अच्छा रजोगुण से ठीक है।
बिल्कुल। चलिए कक्षा को आगे बढ़ाते हैं।
ठीक है सर।
तो हमने देखा कि जो हमारा चित्त है वो मूल रूप से प्रख्यारूप है, अर्थात सत्वगुण प्रधान है, उसमें मुख्य है। लेकिन जब वही रजस और तमस से भी जुड़ जाता है, रजस और तमस से भी बिंध जाता है, उसमें सक्रिय रहते हैं, तो ऐश्वर्य और विषय उसको अच्छे लगते हैं। और जब वही तमोगुण से बहुत अधिक बिंध जाता है, तमोगुण बहुत अधिक प्रभावी हो जाता है, तो हमारा जो चित्त है उसमें अधर्म, अज्ञान और अवैराग्य के प्रति बहुत अधिक रुचि हो जाती है। और जब उसी हमारे चित्त में से मोह का आवरण सर्वतः मतलब हट जाता है, पूरी तरह से हट जाता है, तो सर्वतः प्रद्योतमानम, सब ओर से ऐसा लगता है कि जो भी मेरे मन में कभी गलत जानकारी आ गई थी, वो सब साफ साफ दिखाई देने लगता है। तो ये हमारे चित्त की स्थिति होती है। और वही चित्त रजोलेशम अलापेतम, रजोगुण की जो जरा सी भी मात्रा हमारे मन में रह गई थी, थोड़ी सी भी रह गई थी, वो भी जब हट जाती है तो हमारा चित्त स्वरूप प्रतिष्ठम, अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है। सत्व पुरुष अन्यता ख्याति मात्रम, जो सत्व पुरुष है अर्थात जीवात्मा है, उसकी ख्याति, उसकी जानकारी ज्यों की त्यों करवाता है और तब धर्म मेध समाधि लगती है, धर्म मेध समाधि को प्राप्त कराने वाला होता है। तीसरा पैराग्राफ, तीसरे पैराग्राफ में लिखा है तदेव रजोलेशम अलापेतम, वही हमारा चित्त जब रजोगुण के लेश मात्र से भी हट जाता है, रजोगुण का लेश मात्र भी उसमें प्रभावी नहीं है, बना हुआ तो तीनों गुणों से है, सत्व रजस तमस, लेकिन प्रभावी नहीं है, एक्टिव नहीं है, सक्रिय नहीं है, न रजोगुण न तमोगुण, केवल सत्व गुण प्रभावी है। तो ऐसे में हमारा चित्त स्वरूप प्रतिष्ठ हो जाता है। स्वरूप प्रतिष्ठ हो जाता है अर्थात अपने ही स्वरूप में रहता है बस, न दुनिया की गलत जानकारी देता है, न वो सपने दिखाता है, न वो हमारे जो यादें हैं, हमारी स्मृतियां हैं, उनसे हमें प्रभावित करता है। वो बस है, उसका केवल अब एक काम है, होना, शरीर को चलाए रखना। और फिर वो सत्व पुरुष अन्यता ख्याति मात्रम, सत्व पुरुष को केवल उसकी सही जानकारी करवाता है। अभी हमें अपनी आत्मा की जानकारी क्यों नहीं होती? हम कहते हैं आत्मा को जान लेने से सब कुछ जान लिया जाता है, पर आत्मा जानी कैसे जाए? आत्मा इसलिए नहीं जान पा रहे हम क्योंकि हमारी आत्मा के आगे बैठा है चित्त, और चित्त लगातार हमें दुनिया को दिखा रहा है, लगातार दिखा रहा है, वो हमें समय ही नहीं दे रहा कि हम अपने को जान पाए। हमारे सामने हमेशा कुछ न कुछ, कुछ न कुछ रखा रहता है। जैसे आप दुकान पर जाएं और आपको कुछ खरीदना हो तो दुकान वाला आपको फटाफट कुछ ना कुछ दिखाता रहेगा, ये ऐसा है, इसमें ये गुण है, ये गुण है, ये गुण है, ये गुण है। आप सोचने पाओगे तब तक तो वो दूसरा दिखा देगा, ये दूसरा देखिए जी, ले, ले एकदम लेटेस्ट आया है, इसमें ये गुण है, ये गुण है, ये गुण है, ये गुण है। आप फिर दोनों में कंपेयर करना शुरू करोगे, वो फिर तीसरा दिखा देगा, और उसे जरा सा लग गया कि आपको शायद इनमें से दूसरा वाला पसंद आ रहा है, तो तुरंत वो दूसरे वाले पर हाथ रखेगा और कहेगा दूसरे वाला बिल्कुल सबसे बढ़िया रहेगा, इसमें दोनों से ज्यादा अच्छे गुण हैं, ये बहुत अच्छा बिकता है, आपकी पसंद बस क्या कहने। उसे पता है आपकी नजर दूसरे पर टिकी हुई है तो दूसरे की प्रशंसा शुरू कर देगा, उसे तो बेचना है। वो आपके मस्तिष्क को समय ही नहीं देगा।
कि आप विवेक कर पाए, सोच पाए कौन सा अच्छा है। ठीक ऐसे ही हमारा चित्त करता है। वो हमें सोचने का समय ही नहीं देता। वो हमें कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दुनिया की चीज़ें दिखाता रहता है। आँखें खुली हैं तो दुनिया दिखाता है, कान खुले हैं तो दुनिया को सुनाता है, और जब आँख, नाक, कान बंद हो जाते हैं तो हमें हमारी यादें दिखाता है, स्मृतियाँ दिखाता है। अगर हम सोच भी नहीं रहे होते, स्मृति भी नहीं आ रही होती हमें तो हम नींद में होते हैं तो हमें सपने दिखाता है। सपने भी ना आए तो हमें वैसे ही बड़ी खुशी होती है। कुल मिलाकर के मन कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दिखाता ही रहता है। सही दिखाए, गलत दिखाए, स्मृतियाँ लाए, सपने दिखाए, कुछ ना कुछ दिखाता रहता है। लेकिन जब वह चित्त अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है तो वह आत्मा को आपके भरोसे, अपने भरोसे छोड़ देता है। हमारी जो आत्मा है, आत्मा को आत्मा के भरोसे छोड़ देता है। और जब आत्मा आत्मा के भरोसे छूट जाती है, तब आत्मा को थोड़ा समय मिलता है कि वो अपने को जान पाए। स्वरूप प्रतिष्ठ, उसके बाद होता है सत्व पुरुष अन्यता ख्याति। तब हमें सत्व पुरुष अर्थात पुरुष आत्मा को अन्यता ख्याति, अपनी स्वयं की ठीक ठीक जानकारी होती है। और यह धर्म मेध
जी आचार्य जी एक बार और बता दीजिए ये।
हाँ जी,
दोबारा से बता दीजिए एक बार।
आपके पास पीडीएफ कौन सी है?
जी पीडीएफ तो मैंने खोली नहीं है मुझे खोलनी नहीं आ रही है।
आपके पास पुस्तक है क्या?
पुस्तक वो उनकी है
किन की?
राजवीर जी की।
राजवीर जी की पुस्तक में मुझे पृष्ठ संख्या नहीं पता है।
नहीं ये
राजवीर जी की पुस्तक दरअसल मेरे पास है नहीं तो मुझे उनकी पुस्तक में क्या पृष्ठ
सिक्सटी नाइन पे।
गुरुजी सिक्सटी नाइन पेज है।
संख्या पता नहीं है।
गुरुजी सिक्सटी नाइन पेज है उसका।
नाइन पे है गुरु जी।
सिक्सटी नाइन, उनहत्तर है।
जी ठीक जी ठीक है ठीक है।
और देखिए हाँ इस पे ना वो लगा लीजिए कुछ बुकमार्क, कागज़ वगैरह रख लीजिए तो सरलता रहेगी।
धन्यवाद जी।
जी। तो आगे कहा फिर, अब यहाँ से शुरू होती है आत्मा की परिभाषा, क्योंकि अभी हमने देखा सत्व पुरुष अन्यता ख्याति मात्रम, कि सत्व पुरुष की चर्चा आई है, आत्मा की चर्चा आई है, लेकिन वो आत्मा है क्या, तो उसकी परिभाषा बताएँगे। बीच में एक छोटा सा वाक्य लिख रहे हैं, तत् परम प्रसंख्यानम इति आचक्षते। ये जो स्थिति है ऊपर की बताई कि जिसमें आत्मा को अपनी सही सही जानकारी होती है जिस समय, तो कह रहे हैं तत् परम प्रसंख्यानम इति आचक्षते। जब आत्मा को स्पष्ट दिखाई देने लगता है कि बुद्धि अलग है, मैं अलग हूँ। बुद्धि जिसको मैं अपना अंग समझ रहा था, बुद्धि तो बिल्कुल ही अलग है। बुद्धि का तो काम है केवल डिसीज़न, निर्णय लेना, और मैं एक अलग चीज़ हूँ। जब आत्मा को ऐसा अनुभव होने लगता है, क्यों? क्योंकि मन जो है वो एक तरफ़ जाकर के बैठ गया। अब मन कुछ परेशान नहीं कर रहा, कुछ नहीं दिखा रहा। तो तब की स्थिति को कह रहे हैं, वो परम प्रसंख्यान कहलाती है। उस स्थिति को परम प्रसंख्यान कहते हैं और धर्म मेध समाधि भी कहते हैं। दो शब्द दिए हैं, धर्म मेध ध्यानोपगम अर्थात धर्म मेध समाधि, और वही धर्म मेध समाधि परम प्रसंख्यान भी कहलाती है। अर्थात जानकारी की सबसे ऊँची स्थिति, परम प्रसंख्यान। प्रसंख्यान माने जानकारी, इसलिए प्रख्या जानकारी, संख्या जानकारी, प्रसंख्यान जानकारी, ये एक जैसे शब्द हैं जिनमें ख्या ख्या आए, ख्या समझ लीजिए ज्ञान की बात हो रही है वहाँ। तो जो प्रख्या है वो भी ज्ञान है और संख्या शब्द भी जानकारी होता है, इसलिए सांख्य दर्शन मतलब योग जानकारी, सांख्य दर्शन आत्मा परमात्मा की जानकारी, और परम प्रसंख्यान, प्रसंख्यान माने भी जानकारी। तो जानकारी की सबसे ऊँची स्थिति है ये, इसे परम प्रसंख्यान कहते हैं। आगे, अब आत्मा क्या होती है, बड़ी महत्वपूर्ण पंक्ति है। लिखा है चिति शक्ति ही अपरिणामिनी अप्रतिसंक्रमा दर्शित विषया शुद्धाच अनंताच। दोबारा इसको पढ़, एक बार देखते हैं। चिति शक्ति अपरिणामिनी अप्रतिसंक्रमा दर्शित विषया शुद्धाच अनंताच। पहला शब्द है इसमें चिति शक्ति। चिति शक्ति माने ये जो चेतन पुरुष है, अर्थात आत्मा। आत्मा चिति शक्ति है। ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने भी आत्मा की जब परिभाषा की है तो उन्होंने लिखा है आत्मा अर्थात जो चेतन मात्र वस्तु है, परमात्मा के लिए भी, परमात्मा भी आत्मा है, हम भी आत्मा है। तो हमारा गुण क्या है, मुख्य रूप से आत्मा क्या है, तो केवल चेतन स्वरूप है। आत्मा का काम है, आत्मा का स्वरूप है चेतनता। उसे केवल जानना है संसार को, वो देखने वाली है। जैसे मैंने कल भी आप परसों आपके सामने चर्चा की थी, चित्त माने चेताने वाला, जगाने वाला, समझाने वाला।
आप अगर सो रहे हैं, माँ आकर के जगाती है तो इसका मतलब माँ ने आपको चेता दिया। आगे गड्ढा है, हम ऐसे ही अपने ही मज़े में मस्त चल रहे हैं। किसी ने आकर के बताया आगे गड्ढा है, हम अलर्ट हो गए, जागरूक हो गए, मतलब हम चेत गए। तो ये जो चेतना, चेताना अर्थात जानना, ये किसका गुण है? आत्मा का। इसीलिए आत्मा को चेतन या चिति शक्ति कहते हैं। योग दर्शन के सूत्र में इस व्यास भाष्य की पंक्ति में आत्मा को चिति शक्ति कहा है। आत्मा चेतन शक्ति है। तो आत्मा जो चिति शक्ति है वो है कैसी? तो लिखा है अपरिणामिनी। उसमें कभी कोई परिणाम नहीं आता। परिणाम माने बदलाव। जैसे दूध को आपने रखा हल्की सी दही लगा करके रात को, तो सुबह तक आपको परिणाम देखने को मिलता है कि दूध की दही बन जाती है। उसी दही को जब आप बहुत देर तक बिलोते रहते हैं तो उसमें से नवनीत निकलता है, अर्थात मक्खन निकलता है, यानी कि बदल जाता है। जो दही अभी थी उस दही को लगातार बिलोया जाए तो उसमें से मक्खन निकलता है, यानी कि दही बदल चुकी है, परिणाम आ चुका है उसमें। लेकिन जब उसी मक्खन को थोड़ा सा आग पर रखते हैं तो उसमें से शुद्ध घृत निकल करके आता है, बदल गया वो नवनीत, वो मक्खन भी बदल गया और वो घी के रूप में परिवर्तित हो गया। तो यहाँ पर परिवर्तन का अर्थ है, परिणाम का अर्थ है बदलाव, क्योंकि परिवर्तन और परिणाम एक ही अर्थ वाले दो शब्द हैं। तो आत्मा जो है वो अपरिणामिनी है, अर्थात आत्मा में कोई परिणाम नहीं आता। परिणाम मतलब बदलाव नहीं आता, बाकी सब में बदलाव आता है। हमारे शरीर में बदलाव आता है, शरीर लगातार हमारा बूढ़ा होता जा रहा है, हमारे शरीर की इंद्रियाँ कमजोर होती जा रही हैं, लेकिन आत्मा कमजोर नहीं होती, आत्मा बूढ़ी नहीं होती, आत्मा में कोई बदलाव भी नहीं होता। अच्छा, कैसा कैसा बदलाव नहीं होता? मेरे ऊपर यहाँ कोई हल्का सा रंग लगा दे तो मेरा चेहरा लाल दिखाई देने लगता है, क्योंकि वो रंग मेरे चेहरे से चिपक जाता है। आजकल सर्दी है, त्वचा में सूखापन आ जाता है, आप अपने चेहरे पर क्रीम लगाते हैं ताकि आप रूखेपन से बचे रहें, वो क्रीम आपके चेहरे पर चिपक जाती है, उस क्रीम ने आपके चेहरे पर बदलाव ला दिया है। तो अगर कोई चीज, कोई वस्तु चिपक रही है, यानी कि वो प्रभावित कर रही है मुझे, इफेक्ट कर रही है, और अगर कोई चीज मुझे प्रभावित कर रही है, इसका मतलब मैं प्रभावित होता हूँ, मुझमें बदलाव आते हैं। लेकिन ऐसे बदलाव, ऐसे प्रभाव आत्मा पर नहीं आते। आत्मा पर न कोई क्रीम चिपकती, आत्मा पर न कोई अच्छी सी सब्जी जाकर के चिपकती, बल्कि एक बात जो मैं प्राय कहता रहता हूँ, दुनिया में जितना भी सुख या दुख है, जितना भी सुख या दुख है, वो सारा जानकारी का सुख या दुख है। पंक्ति को नोट कर लीजिएगा, काम आएगी। वैसे आपने सुनी भी होगी मेरे मुख से कभी। जितना भी संसार में सुख या दुख है, वो सारा जानकारी का सुख या दुख है और कुछ भी नहीं है। आप सोच रहे होंगे ज्ञान का सुख थोड़ी होता है, मैं सुबह सुबह खाना खाता हूं तो खाने का सुख होता है वो तो। आप सोच रहे होंगे कि सारा का सारा सुख या दुख केवल ज्ञान का थोड़ा ही होता है, मैं कपड़े पहनता हूं, कपड़े पहनने से भी मुझे सुख या दुख मिलता है। नहीं, कपड़े पहनने से, खाना खाने से, पानी पीने से, कुछ अच्छा देखने से, सुनने से, कुछ प्रयोग करने से जो मुझे सुख मिलता है केवल जानकारी का सुख है। क्योंकि देखो, अंतर कीजिए, अभी कहा गया कि जब हमारा मन अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है तो आत्मा को अपना और बुद्धि का दोनों का अलग-अलग ज्ञान होता है। मैं अलग हूं और बुद्धि मेरी अलग है, मैं बुद्धि नहीं हूं। तो जब उसे दोनों का अलग-अलग ज्ञान होता है, मतलब दोनों अलग हैं, बुद्धि और मन अलग है और आत्मा अलग है। बुद्धि और मन प्रकृति से बने हुए हैं, जिसमें सत्वगुण अधिक है, और जो आत्मा है वो प्रकृति से नहीं बनी है, वो केवल चेतन मात्र है, वो प्रकृति से नहीं बनी है। ये मन है या बुद्धि है, ये प्रकृति से बना है, ये आत्मा है, ये प्रकृति से, मटेरियल से नहीं बनी। मन का काम है आत्मा को जानकारी देना। तो जो खा रहे हैं हम, हमने खाया मीठा हलवा, आजकल तो गाजर का हलवा खूब खा रहे होंगे आप लोग घर पे बैठ करके। आपने गाजर का हलवा खाया और आंखें बंद हो गई क्योंकि इतना अच्छा लगा आपको, बस आनंद आ गया, बड़े मन से बनाया था आपने, आपको बहुत सुख हुआ। सुख किसे हुआ? मन को या आत्मा को? आत्मा को सुख हुआ, मन को सुख नहीं हुआ। सुखी आत्मा हुई है। लेकिन क्या आत्मा तक हलवा पहुंचा? क्या आत्मा के ऊपर हलवा जाकर के चिपक गया? क्या आत्मा ने मीठापन अनुभव किया कि मीठापन आत्मा से जाके लगा हो? नहीं। आत्मा ने हलवे को चखा नहीं, हलवा आत्मा तक पहुंचा नहीं, उसकी मिठास आत्मा तक पहुंचा नहीं, तो आत्मा सुखी कैसे हो गई? ये जो बैठा है ना मन, इसका काम है अपनी पांचों इंद्रियों से कुछ कुछ लेना। ये मन है पूरा हाथ, ये इसकी पांचों इंद्रियां हैं। अपनी पांचों इंद्रियों से मन लगातार खाता है, सुनता है, देखता है, छूता है, सूंघता है। पाँचों इंद्रियों से जानकारी बटोरता है और बस उस जानकारी का एक निष्कर्ष निकालता है। क्या निष्कर्ष निकालता है? कंक्लूजन निकालता है कि अनुकूल है या प्रतिकूल है। ये जो पाँचों इंद्रियों से मेरे पास आई है जानकारी, जो मैंने खाया है, खाने में अच्छा लगा। ये जो मैंने पिया है, पीने में अच्छा लगा। ये जो मैंने देखा है, देखने में अच्छा लगा। तो ये सारी की सारी जानकारी मन बटोरता और एक निर्णय निकालता है। ये मेरे शरीर के लिए अच्छा है या बुरा है? आत्मा के लिए नहीं। जिस शरीर को ये चला रहा है पूरे के पूरे, ये मन है, पाँच इंद्रियाँ हैं और पूरे शरीर को मन चला रहा है। मन के लिए ये जो मैंने अभी खाया है, पिया है या देखा है, ये अच्छा है या नहीं है? अनुकूल है या प्रतिकूल है? तो मन एक डिसीज़न निकालता है, निर्णय निकालता है, अनुकूल है। और बस उसी अनुकूलता को ये आत्मा को दिखाता है। ये आत्मा है इधर, मन उसको दिखाता है भाई अनुकूल है। आत्मा प्रसन्न। अगर हम किसी और शरीर में होते, मनुष्य शरीर में न होते, हम पशु शरीर में होते तो पशु के शरीर के लिए जो वस्तु अच्छी है, अब पशु तो कचरा भी खाते हैं, अब बिल्ली है, चूहा कच्चा पकड़ के मार करके खा जाती है। सोचिए हम बिल्ली के शरीर में होते और बिल्ली के शरीर में अगर मुझे दूध पीने को मिलता तो मेरा जो मन है वो आत्मा को बताता कि ये जो दूध पिया है ये अनुकूल है। लेकिन अगले क्षण कोई चूहा दिखाई दे गया तो झपट्टा मार के बिल्ली एकदम चूहे के पास जाएगी, पकड़ेगी, उसको खाएगी और मन जो हमारा बैठा है वो देखेगा अच्छा ये जो चूहा भी आया है, ये चूहे का जो अभी मैंने भोग किया है ये मेरे शरीर के लिए, बिल्ली के शरीर के लिए अच्छा है। तो वो आत्मा को क्या दिखाएगा मन? बिल्ली को, मतलब आत्मा को अच्छा है, अनुकूल है और बस आत्मा सुखी। तो चाहे बिल्ली हो, चाहे कुत्ता हो, चाहे मनुष्य हो, उसके शरीर के अनुकूल वस्तु जब शरीर में डलेगी तो मन ये बताएगा कि भाई अनुकूल चीज़ डली है अभी शरीर के अंदर। और यदि प्रतिकूल चीज़ आ जाए, बहुत तेज मिर्च एकदम से मुँह में आ जाए, तो मन एकदम से कहेगा ये मेरे शरीर के अनुकूल नहीं है। मन तुरंत दिखाएगा कि भाई ये जो पाँचों इंद्रियों से अभी मेरे पास आई है, पेट के अंदर गई है, ये अनुकूल नहीं है। <clears throat> पहले ही जानकारी दे दी और इस अनुकूलता प्रतिकूलता को आत्मा को बताता है कि भैया आत्मा तुम जिस शरीर में बैठे हो उस शरीर के अनुकूल नहीं है ये। तो आत्मा दुखी अनुभव करता है अपने आप को। क्यों दुखी अनुभव करता है? क्योंकि जिस शरीर में वो रहता है उस शरीर से जुड़ा हुआ है वो, उसके अनुकूलता प्रतिकूलता आत्मा को सुखी या दुखी करती है।
ठीक वैसे ही जैसे एक राजा अपने दरबार में बैठा हुआ है, राजा का गुप्तचर आता है। मान लीजिए ये जो मन है, ये मन गुप्तचरों का अध्यक्ष है। इस मन के पाँच गुप्तचर हैं और वो गुप्तचर राज्य में घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, राज्य की जानकारी ला करके इसको देते हैं, मंत्री को देते हैं। मंत्री ने कहा, गुप्तचरों जाओ जरा राज्य की जानकारी लेकर के आओ। मन जो गुप्तचर हैं वो गए और उन्होंने जाकर के जनता के बीच में पता करना शुरू किया। तो पता किया कि फला व्यक्ति आपसे नाराज है, फला आपसे प्रशंसा कर रहा था आपकी, राजा की प्रशंसा कर रहा है। एक व्यक्ति है जो लगातार जनता को परेशान कर रहा है, दूसरा है जो कठिनाई में पड़े हुए लोगों की सहायता करता है। बस ये पाँचों के पाँचों आए गुप्तचर और आकर के इन्होंने मन को बताया, अर्थात मंत्री को बताया। मंत्री को बता करके कहा, भैया देखो ये लोग ऐसा अच्छा काम कर रहे हैं, ये लोग बुरी योजनाएँ बना रहे हैं, ये लोग राजा की प्रशंसा कर रहे हैं, ये लोग राजा की बुराई कर रहे हैं और फला जगह आग भी लग गई है। अब ये बात मंत्री को पता चली, मंत्री को फर्क नहीं पड़ता, मंत्री का राज्य थोड़ा ही है। ये बात वो एकदम राजा को जाकर के बताता है। राजा ने नहीं देखा आग, ल, आग लगते हुए, राजा ने नहीं देखा कि कौन मेरी बुराई कर रहा है, सुना ही नहीं उसने अपने मुँह से। राजा ने यह भी नहीं सुना कि कौन व्यक्ति आपकी प्रशंसा कर रहा है, न ये देखा कि कौन व्यक्ति लोगों की सहायता कर रहा है। उसने केवल मंत्री से सुना, मंत्री ने ज्यों का त्यों राज्य की स्थिति बता दी राजा को, भाई आपका राज्य ऐसा है। तो जब राजा ने सुना कि लोग एक दूसरे की सहायता कर रहे हैं, राजा को बड़ी प्रसन्नता हुई। राजा ने सुना कि चोरी भी चल रही है, बड़ा दुख हुआ। राजा ने सुना लोग मेरी प्रशंसा कर रहे हैं तो सुख हुआ। राजा ने सुना कि लोग मेरी बुराई कर रहे हैं तो दुख हुआ। और राजा ने सुना कि आग लगी हुई है तो और ज्यादा दुख हुआ और तुरंत एकदम आदेश दिया कि जाओ फायर ब्रिगेड को भेजो और आग बुझवाओ। तो ये राजा बैठा है, इसने नहीं सुना, इस राजा ने नहीं सुना कहाँ आग लगी है, अच्छा बुरा कुछ नहीं, इसे तो केवल मंत्री ने बताया भैया राज्य की हालत ये है, और राजा दुखी या सुखी। ऐसे ही हमारी आत्मा है, हमारी आत्मा किसी चीज से नहीं जुड़ती, किसी चीज से प्रभावित नहीं होती, बस वो जानकारी से प्रभावित होती है। आत्मा को केवल मन जानकारी देता है, ये अनुकूल है और ये प्रतिकूल है। तो जो भी सुख या दुख हमारे जीवन में है वो केवल जानकारी का सुख या दुख है, आत्मा तक मटेरियल नहीं पहुँचता, केवल उसकी जानकारी पहुँचती है। तो पहला शब्द आत्मा के बारे में लिखा यहाँ कि चिति शक्ति अर्थात आत्मा अपरिणामिनी, प्रभावित नहीं होती किसी से, उसमें कोई बदलाव नहीं आते, उससे कोई वस्तु जाकर के चिपकती नहीं है, कोई वस्तु से प्रभावित नहीं करती।
गर्मी उसे गर्म नहीं करती, सर्दी उसे ठंडा नहीं करती, जैसे कि गीता में भी बताया गया है, नैनम छिंदंती शस्त्राणी, उसे शस्त्र काट नहीं सकते, शस्त्र उसमें कोई बदलाव नहीं ला सकते, वो प्रभावित ही नहीं होती शस्त्र से। नैनम दहति पावकः, उसे अग्नि जला नहीं सकती है, वो अग्नि से भी प्रभावित नहीं होती। नई चैनम क्लेदयंत्यापो, न उसे जल भिगा सकते हैं, गीला कर सकते हैं। और न शोषयति मारुतः, उसे हवा सुखा नहीं सकती है। किसी भी मटेरियल का प्रभाव, असर आत्मा पर नहीं पड़ता, वो अपरिणामिनी है, अप्रभावित रहती है। आगे कहा अप्रतिसंक्रमा, अप्रतिसंक्रमण, उसमें संक्रमण भी नहीं होता है, आत्मा में संक्रमण भी नहीं होता है। संक्रमण किसको कहते हैं? अंग्रेजी भाषा में समझाऊं तो इंफेक्शन। इंफेक्शन का मतलब, अभी वैसे हमने इस विषय को भी पढ़ लिया है, समझ लिया है, पर एक बार क्योंकि शब्द दोबारा आया है तो उसको देख लेते हैं। संक्रमण का अर्थ होता है इंफेक्शन। जैसे कोई फ्लू आया और हम उससे रोग ग्रसित हो गए। अभी पिछले दिनों कोरोना तीन चार साल तक रहा, तीन साल तक लगातार किसी न किसी रूप में प्रभावित करता ही रहा है हमें। तो इस पिछले समय के पिछले सालों में जो कोरोना आया उसने हमारे शरीर को प्रभावित किया, संक्रमित किया है। संक्रमित मतलब उसने अपने गुण या दोष हमारे शरीर तक पहुंचा दिए। एक तो होता है कोई वस्तु हम में बदलाव ला दे, यानी कि आत्मा को काट दे, आत्मा को गीला कर दे, सुखा दे, एक तो ये स्थिति होती। दूसरा होता है कोई चीज आए और आकर के संक्रमण ला दे हमारे भीतर, अपने गुण हम में छोड़ दे, तो उस संक्रमण से अलग है बिल्कुल आत्मा। आत्मा में संक्रमण नहीं होता, शरीर में संक्रमण होता है। शरीर बीमारियों से ग्रसित होता है, शरीर किसी भी वायरस से प्रभावित हो जाता है, शरीर दुनिया की हर वस्तु से प्रभावित होता है। तेज सर्दी हो तो आपका शरीर बीमार पड़ जाएगा, गर्मी तेज हो तो आपका शरीर बीमार पड़ जाएगा, बरसात में भीग जाएँ बहुत अधिक तो हमारा शरीर बीमार पड़ जाएगा, बहुत अधिक खा लें तो पेट में दर्द होना शुरू हो जाएगा, कम खाएँ तो भूख लगने के कारण पेट में दर्द शुरू हो जाएगा। हम संक्रमित हो रहे हैं, संक्रमण आ रहा है हमारे अंदर, इंफेक्शन आ रहा है। आत्मा में इंफेक्शन नहीं जाता कभी भी, आत्मा में संक्रमण नहीं जाता है, वो केवल जानकारी देखता है, ज्ञान से प्रभावित होता है, सुखी और दुखी होता है। अनुकूल जानकारी सुख और प्रतिकूल जानकारी उसको दुख देती है। तो अप्रतिसंक्रमा। आगे कहा दर्शित विषया।
ये बड़ी विशेषता है इसकी। आत्मा दर्शित विषया, वो केवल देखता है, विषयों को भोगता नहीं है, बल्कि विषयों को केवल देखता है। उसके पास जो भी आता है उसे केवल देखता है, वो उसे भोग नहीं करता। मैंने भी बताया कि जो आप भोजन करते हैं वो आपके पेट में जाता है, पर आत्मा में नहीं जाता। आत्मा चीजों को भोगता नहीं है, बल्कि केवल देखता है। हाँ है, बस इतना मुझे दिखाई दे रहा है, बस इतना। और उसी देख करके सुखी या दुखी होता है। जैसे अभी ये कहानी बड़ी मुझे प्रिय लगी वस्तु इस परिस्थिति को समझाने के लिए, कैसे हम देख करके सुखी या दुखी होते हैं। एक व्यक्ति चलता हुआ आ रहा था कार्यालय से, अपने घर आ रहा था, उसने आकर के देखा घर तो उसके मकान में आग लगी हुई है। आग लगी हुई है तो बहुत परेशान हुआ, रोने बैठ गया वहीं पर, तेज तेज चिल्लाने लगा, हाय मैं लुट गया, बर्बाद हो गया। पत्नी आई, पड़ोस में थी पत्नी, क्योंकि घर में तो आग लगी हुई है, तो पत्नी पड़ोसी के घर बैठी थी, आकर के बोली कि रो क्यों रहे हो इतना? तो बोले पागल हो गए हो क्या, रोऊं ना क्या, मेरा घर जल रहा है, इसमें रोऊं ना तो क्या हंसूं, बल्कि तुम्हें भी रोना चाहिए, तुम तो बड़ी खुश दिखाई दे रही हो। बोले मैं खुश इसलिए हूं क्योंकि तुम्हारे जो दो बेटे हैं ना, उनमें से बड़े बेटे ने घर की डील कर दी कल, घर तो बिक गया, कल बातचीत हो गई, ये घर बेच दिया कल दूसरे व्यक्ति को। तो बोले बेच दिया, हाँ बिक गया, अपना नहीं है ना, नहीं है अपना, तो ठीक है जलने दो, फिर भूख लगी है रोटी लाओ, यहीं ले आओ, बाहर ही बैठ करके खा लेंगे। पत्नी रोटी लाई, खानी खा, खाना लाई, बड़े मजे में खाना खा रहा है, उधर घर में आग लगी पड़ी है, ये मजे में खाना खा रहा है क्योंकि इसको पता है घर मेरा थोड़ा ही है। थोड़ी देर में छोटा बेटा आया दौड़ता दौड़ता रोते हुए, पिता ने पूछा रो क्यों रहे हो? तो बोले देख नहीं रहा पिताजी, घर जल गया इसलिए रो रहा हूं। अरे बड़े तेरे बड़े भाई ने घर तो बेच दिया कल, अब थोड़ी है घर तुम्हारे पास, घर तो किसी और का है। तो बोले पिताजी घर की कल केवल बात हुई थी, डील हुई थी, साइन नहीं हुए थे अभी फाइल पर, अभी पैसे नहीं आए थे अकाउंट में, अभी घर हमारा ही है। तो बोले फिर क्यों चुप बैठे हो, फिर तो ये खाना हटाओ, रो लेते हैं साथ में। केवल एक काम बदला, जानकारी मात्र बदली। आपने देखा घर जल रहा है, मेरा है दुखी, देखा घर जल रहा है, मेरा नहीं है, दुख गायब। फिर पता चला कि घर तो मेरा ही जल रहा है, फिर दुख आ गया। तो ये देखने मात्र से जो प्रभाव पड़ता है यही आत्मा पर पड़ता है। बस आत्मा दर्शित विषया है, चीजों को देखता है और प्रभावित अर्थात सुखी या दुखी होता है, बस वो भोगता नहीं है उन वस्तुओं को। आगे कहा शुद्धाच अनंताच, और आत्मा बिल्कुल शुद्ध है।
आत्मा में गंदगी इतनी सी शून्य गंदगी नहीं है आप आत्मा में। जो गंदगी है वो शरीर तक रह जाती है। आत्मा में कोई गंदगी है ही नहीं, कोई मल नहीं है। न वृत्तियों का मल है, न संस्कारों का मल है। संस्कारों की गंदगी भी केवल चित्त के पास है। चित्त में संस्कार रहते हैं, आत्मा में नहीं रहते। आत्मा बिल्कुल साफ़ शुद्ध बना हुआ है, ठीक उस राजा की तरह जो नहा धोकर के अपने राज्य में अपने सिंहासन पर बैठा है, लेकिन फिर भी सुखी या दुखी है क्योंकि उसे राज्य की जानकारी लगातार मिल रही है। तो शुद्ध है आत्मा आत्मा में कोई गंदगी, न संस्कारों की, न विचारों की, न ही किसी तरह की फ़िज़िकल गंदगी, कोई पदार्थ की गंदगी जाती है। और आगे कहा अनंताच, और आत्मा अनंत है। अनंत है अर्थात अनंत काल तक रहेगा, उसकी कोई सीमा नहीं है। कब तक रहेगा आत्मा, कितना समय तक रहेगा, तो बोले अनंत काल तक रहेगा। आज भी है, कल भी है, परसों भी है, हज़ार साल बाद भी रहेगा, पचास जन्मों के बाद भी रहेगा, हज़ार जन्मों के बाद भी रहेगा, मोक्ष हो जाएगा फिर भी रहेगा, फिर दुनिया में आएगा, पर आत्मा रहेगा। आत्मा अनंत है। तो ये आत्मा की कुछ जानकारी बताई, अपरिणामिनी, अप्रतिसंक्रमा, दर्शित विषया, शुद्धा और अनंता, ये पाँच गुण आत्मा के यहाँ पर बताए गए हैं। और आत्मा का नाम दिया गया है चिति शक्ति। कैसी है? अपरिणामिनी, बदलाव नहीं आते, अप्रतिसंक्रमा, कोई संक्रमण नहीं आता। दर्शित विषया केवल विषयों को देखती है, दिखाया जो गया, मन ने जैसा दिखा दिया सो देख लिया, दिखाए गए विषय वाली, मन दिखाता है, आत्मा देख लेती है, बस। शुद्ध है बिल्कुल और अनंत है, उसका कभी समाप्त या समापन अंतिम क्षण नहीं आते उसके लिए कभी भी। ये आत्मा की विशेषता है। कल इस विषय को थोड़ा और अधिक जानने का प्रयास करेंगे। कक्षा कल भी चलेगी, यथा समय रहेगी, आप सब उपस्थित होइएगा। कोई प्रश्न हो तो शीघ्रता से पाँच मिनट हैं हमारे पास, आप पूछ लीजिए।